Hello friends, welcome back to my channel. This is Neha Patel and आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज्यादा रिक्वेस्टेड टॉपिक है बिकॉज आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप कैसे अपने कॉलेज रूटीन के साथ ही साथ सीएस कर सकते हो। तो ऐसा होता है कि बहुत सारे बच्चों को सीएस करना है बट वो साइड बाय साइड कॉलेज भी कर रहे हैं और उन्हें बहुत दिक्कत आती है सीएस को मैनेज करने में। ये तो मैं भी अग्री करती हूँ, दोनों को मैनेज करना is a very tough task. But अगर प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट टेक्निक्स हो, प्रॉपर प्लानिंग हो और अगर पता हो कि दिन में क्या क्या कब कब करना है तो ये भी इजी हो सकता है। एंड मैं उसी के लिए तो हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको वही बताने वाली हूँ कि आपका क्या स्टडी रूटीन होना चाहिए अगर आप कॉलेज गोइंग हो और सीएस परस्यू कर रहे हो। So let's start the video. So yes friends, recently मैंने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी लगाई थी कि प्लीज आप लोग मुझे अपना कॉलेज टाइमिंग्स बताइए। इससे मुझे पता चला कि मेजोरिटी बच्चों की जो कॉलेज टाइमिंग्स होती है ना डिग्री कॉलेज की, वो होती है तीन से चार बजे तक और मेजरली सुबह के टाइम पर होती है। सो, अभी जो मैं आपको टाइम टेबल बताने वाली हूँ वो उसी हिसाब से बताने वाली हूँ कि आपका तीन चार घंटे कॉलेज के टाइमिंग्स हो तो आप कैसे सीएस को मैनेज कर सकते हो। एग्जाम्पल लेते हैं कि आपका जो कॉलेज का टाइमिंग है वो है नौ बजे से लेके एक बजे तक, मतलब चार घंटे। देखो मैं बस एग्जाम्पल दे रही हूँ, प्लीज आप इसको अपने अकॉर्डिंग सेट करना और समझना कि कैसे क्या क्या करना है, ठीक है। तो नौ बजे से एक बजे तक समझो आपका है कॉलेज। अब नौ बजे का कॉलेज है और आपको लगता है एक घंटा ट्रैवलिंग में, तो एक घंटा जाने में, एक घंटा आने में, तो नौ का कॉलेज है, आपको आठ बजे निकलना पड़ेगा घर से। अब आठ बजे घर से निकलना है तो आपको सात बजे उठना पड़ेगा। एक घंटा तो इंसान को लगता है रेडी होने में, नहा धोने में, खाना वाना खाने में, बैग पैक करने में, तो आप सात बजे उठ रहे हो। अब आपको क्या करना है, आपको सीएस का पढ़ाई करना है तो आपको छह बजे उठना है। जब कभी उठते हो रेगुलर टाइम पे कॉलेज जाने के लिए, उससे एक घंटा पहले उठो। और सुबह उठ के सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आज आप लेक्चर देखने वाले हो सीएस के क्लासेस में, रिकॉर्डेड हो या लाइव हो, डजेंट मैटर, जो भी आप लेक्चर देखने वाले हो उसका आपको करना है रिवीजन। रिवीजन करना है प्लस राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। ये पूरे एक घंटे में आपको करना है। I am very much sure उसमें भी एक घंटे में भी ना आपका थोड़ा सा पंद्रह बीस मिनट समय बचेगा। अगर समय बच रहा है ना तो पास्ट पेपर सॉल्विंग करने की कोशिश करो। नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, सुबह के दिन का टारगेट होगा रिवीजन करना है, जिसका आज लेक्चर है उसमें क्या लास्ट टाइम पढ़ाया था उसको रिवाइज करना है, और सेकेंड चीज राइटिंग प्रैक्टिस। फिर आप फ्री होके रेडी हो जाओ, खाना वाना खाओ, और जब ट्रैवलिंग करोगे ना, अब यहाँ पे आता है मेन पार्ट। कॉलेज गोइंग बच्चों को ट्रैवलिंग के टाइम पर बहुत ज्यादा कॉन्शियस होकर पढ़ाई करनी है। ट्रैवलिंग का टाइम आप वेस्ट नहीं कर सकते, चाहे आपका ट्रैवलिंग का टाइम बीस मिनट हो, पच्चीस मिनट हो, एक घंटा हो, दो घंटा हो, जो भी हो, आपको ट्रैवलिंग के टाइम पर पढ़ाई करनी है। आप ट्रेन में जाओगे तब क्या करोगे, मोबाइल में ना ऑनलाइन मॉड्यूल्स आते हैं, ट्रेन में आपको मॉड्यूल रीडिंग करना है। मंडे टू फ्राइडे आप दो दो घंटा ट्रैवलिंग कर रहे हो तो इसका यूज करो यार, आपका कितना मॉड्यूल रीड करके हो जाएगा। तो ट्रेन में हम ये टारगेट रखेंगे, जैसे ही आप ट्रेन में ट्रेवल कर रहे हो, जाते टाइम भी आते टाइम भी, या तो मॉड्यूल रीड कर सकते हो या तो अपने नोट्स का फोटो बना के उसको रिवाइज कर सकते हो। इन दोनों में से आपको जो ठीक लगे आप वो करना। फिर बिंदास चार घंटे आप कॉलेज में एंजॉय करो, लेक्चर्स देखो, जो करना है करो। जैसे ही आपके एक बजे के आप कॉलेज से छूटोगे और वापस ट्रेन में ट्रेवल करते करते घर आओगे, ट्रेन में ट्रेवल करते टाइम आपको क्या करना है, नोट्स देखना है या तो मॉड्यूल पढ़ना है। अब आप समझो दो बजे तक आते हो घर, दो बजे से लेके पांच बजे तक तीन घंटा आप सो जाओ, आपको खाना होगा, आपको रेस्ट करना होगा, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना होगा, जो करना है इस तीन घंटे में आप कर लो। क्योंकि पांच बजे से लेके दस बजे तक मतलब पांच घंटा आपको क्या करना है, सीएस के लेक्चर्स देखना है। देखो सीएस के लेक्चर्स देखना ना तो उसके लिए आपको फ्रेश फील करना पड़ेगा और याद रखना मिनिमम पांच घंटे तो आपको सीएस के लेक्चर्स देखने ही देखने हैं। तो पांच बजे से लेकर दस बजे तक प्रॉपर टाइम है। इसमें आप ब्रेक दो ना, खाने का ब्रेक दो, वॉकिंग करना उसका ब्रेक दो। आपके लाइव लेक्चर्स है तो आपको पता होगा क्या टाइमिंग है, लाइव नहीं है रिकॉर्डेड है तो आप ये टाइम अपने लिए सेट कर सकते हो। कभी भी दिन में पांच घंटा आपको लेक्चर्स देखना है। जैसे ही आपका दस बजे लेक्चर देख के हो जाएगा, फिर थोड़ा फ्रेश वगैरह होना है, वॉकिंग करना है, दोस्तों से बात करनी है, करो। रात को सोने से पहले एक घंटा जो आपको लेक्चर में पढ़ाया गया है उसको आप करोगे रिवाइज, प्लस नोट्स भी बनाओगे। एक घंटा आपको सोने से पहले ये करना है। सो दैट्स इट, यही करना है आपको। बट अब देखो काफी सारे बच्चों का डाउट होगा, यार नेहा दी हमारा नौ से एक का टाइमिंग नहीं है, हमारा शाम का कॉलेज है, हमारा सुबह अर्ली कॉलेज है। जो भी हो बस आपको मेक श्योर करना है जब भी उठते हो उसके एक घंटे पहले उठो, रिवाइज करो और राइटिंग प्रैक्टिस करो। ट्रैवलिंग के टाइम पे मॉड्यूल को रीड कर लो। घर आके पांच घंटे आपको लेक्चर्स देखने हैं और लेक्चर्स देखने के बाद जो पढ़ाया गया है उसको रिवाइज करना है और थोड़ा सा नोट्स बनाना है। दैट्स इट. वो आप अपने टाइम के हिसाब से कर सकते हो। Saturday Sunday I am sure आपको कॉलेज में छुट्टी होगी, उसको पूरा यूटिलाइज करना और उस टाइम पर आप ट्राई करना कि आप लोग क्या करो, पास्ट पेपर सॉल्व करो। सैटरडे संडे मेक श्योर करना जितने हो सके उतने आपको पास्ट पेपर सॉल्व करने है। सो, आपको अंदाजा भी नहीं होगा बट इस रूटीन से क्या हो रहा है, आपका मॉड्यूल रीड हो रहा है, आप लेक्चर्स तो देख ही रहे हो, आपका रिवीजन हो रहा है, राइटिंग प्रैक्टिस हो रहा है और आप पास्ट पेपर्स भी सॉल्व कर रहे हो। सो, देखा टाइम मैनेजमेंट और प्लानिंग के साथ ही साथ आप सब कुछ बहुत पॉसिबल वे में कर सकते हो। जो रूटीन मैंने आपको बताई है ना वो All India Rankers की रूटीन है। वो लोग ये रूटीन फॉलो करते थे जिससे उनको All India rank three, All India rank five executive professional में आई हुई है। सो, आप लोग भी ये रूटीन ट्राई करना। थोड़े दिन के लिए आपको ये रूटीन मुश्किल लगेगा बट एक बार आदत हो जाएगी फिर बहुत ईजी में जाएगा। तो यस फ्रेंड्स दैट्स इट, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye, best of luck.